हेलो व्यूवर्स, आज के वीडियो में हम बनाएंगे ये डिजाइन, तो एक मैंने ये डिजाइन बनाया है, इसे इसे हमारा पूरा डिजाइन बनेगा, चाहे आप बेडशीट बनाएं, जा टेबल का कवर बनाएं, इसे आप कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं बनाना भी एकदम आसान है, तो चली बनाते हैं, डिजाइन बनाने के लिए कपड़े की मैंने CUTTING कर लिए, कपड़ा दो color का चाहिए, इक light color चाहिए, एक dark color चाहिए, तो ये मैंने दो पीस कट किये हैं, ये भी दो पीस हैं, दो ऑनकी साइज में हैं, साड़े चे इंच, और यहां से भी 6.5 इंच है, 6.5 इंच, 6.5 इंच इसके दो पीस है, ये भी दो पीस है, ये हैं 5.5 इंच, और यहां से भी 5.5 इंच है, ये दो पीस है, इनको इस तरह से इकठे करके दुनों को बराबर करके रख लेना है, इसका half triangle बनाना है, ये corner है, यहां से लेके यहां तक ऐसे हमें लाइन लगा देनी है इसके बाद जितना सिलाई के लिए रखते हैं उतना रखके यहाँ पर लाइन लगा देंगे और इस साइड में भी ऐसे ही मार्किंग कर लेनी है अब यह मार्किंग की है साइड वाली जो लाइन है यहां पर हमें सिलाई लगा देनी है और यह पीस है इसे हमें यहां से पूरे चारो और सिलाई लगा देनी है सिलाई लगा देनी है सिलाई लगाने के बाद यह सेंटर की जो लाइन है इसे कट कर लेना है यह बनसे दो पीस, अब ये पीस रेडी करेंगे, ये पीस इससे यहां पर सिलायू लगी हुई है, यहां से ये कोर्नर और ये कोर्नर को मिलाते हुए, यहां पर लाइन लगा लेनी है, जैसे लाइन लगाई है, उसी तरह कut16 करके मिलाजर द लेंगे, ये चार पीस बन गे हैं और ये दो पीस है अब इनको प्रेस कर लेनी है प्रेस इस तरह से करेंगे और कपड़े को ऐसे टर्न करके इस तरह प्रेस कर लेनी है दूसरा पीस भी ऐसे ही करेंगे और ये पीसीज है ये भी इसी तरह प्रेस कर लेनी है प्रेस करने के बाद ये कोर अभी को निकलते हैँ इनको उत्युकर कर लेना है 5 सार्ड मेट ब्राबर। करके टने करने हैं। इसे पीश र्यक्णा करने हैं इसे लिए आप लत बन ख्यों लिए मौत अर्डे ख व्युया सस्गाने हैं। इसके बाद ये दूसरा पीस भी इसी तरह रखेंगे, इस तरह से, इस तरह पीसी रखेंगे हैं, इसी तरह सिल लेंगे इनको, ये इसके साथ सिल लेंगे, ये इसके साथ सिल लेंगे, ये पीसी सिल दिये हैं, अब साइडों में कपड़ा एक्स्रा है, इसे कट करना है, बाकी कीई एक्सरा में ककर लेना यहां से सि शे इंच पर निशान लगा देना और इस साइड से भी यह यह थोड़ा-धोड़ा जो भी है इसे इस तरह से एक्टन, लगा को ड्वाण लर्णा के लिए है इस साइड से भी तो यह सीधा हो जाएगा और यह साइड है यहां भी छेंच रहना चाहिए बाकी हमें एक्स्ट्रा कट कर लेना है थोड़ा है इसे कट कर लेना है इससे क्या जब हम दूसरा पीस सिलेंगे तो कोर्नर से कोर्नर बराबबर आएंगे और एकदम डिजैन भी में बैठेगा जाल दिक यह बन गया एक पीस इसी साइज का यह दूसरा पीस बना लिया है दो पीस चाहिए और यह दो पीस मेंने हाफ ट्रेंगल के काटे हुए है अब यह पीस से इस के बराबर होने चाहिए अगर थोड़ा वह तो आगे पीछे है कपड़ा तो इसे हमें तोड़ा तोड़ा ये जादा है तो इसके बराबर कर लेने है सारे pieces दोपीस बन गे हैं ये और दोपीस ये बन गे हैं अब इन pieces को arrange करना है ये pieces इसे इस तरह से रखना है उसके बाद ये half triangle है ये यहाँ पर ऐसे लगाएंगे दोनों पीस इस तरह से लगाने है ये पीस ऐसे आना चाहिए और ये वाइट वाला इस तरह ऐसे जाना चाहिए इसी तरह ये दूसरा पीस ऐसे लगा लेना है और ये पीसे इसे इस तरह से लगाना है ये डार्क कलर इसके साथ टचोने चाहिए सारे पीस इस तरह से लगाने है अब यहां पर देखे यह मैंने इस तरह से दोनों लगा दी है डार्क अब यह लाइट कलर का है बाइट इसके साथ जुड़ेगा और डार्क वला इसके साथ यह जुड़ेगा यह डार्क इसके साथ जुड़ेगा इस तरह pieces को यहाँ पर set कर लेना है अब इनको sealना है यह piece इसके साथ से लेंगे और यह इसके साथ से लेंगे तोनों piece seal दिये हैं अब इन pieces को इस तरह से seal देना है लगने के बाद हमें इस तरह से press करनी है और इस तरह कपड़े को turn करके अच्छे से यहाँ पर प्रेस कर लेनी है अब यह पीस बनके रेडी हो गया है तो यह बना है हमारा साड़े ग्यारा इंच है यहां से और यहां से भी साड़े ग्यारा इंच है साड़े ग्यारा बाई साड़े ग्यारा इंच का यह पीस बना है जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर तो इस तरह से पूरा डिजाइन बन जाएगा एक ही ब्लोक है इस만 पूरा डिज़ाइन पते हागा डिजाइन आपको कैसा लगा डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को जादे se बतनानाशूरू करते हैं तो design बनाने के लिए मैंने कपड़ा यह कपड़ा हमारा मेचरमेंट में है साड़ेश साथ injured इस सारी सहभी नाय सत है अगर यहां पर बड़ा रखना चाथे हैं तो बड़ा भी हमरक सकते हैं तो यह कपड़ा है इसको यहां से इस तरह से तिर्शी लाइन लगा लेंगे इसके बाद यह दो कलर का कपड़ा लेंगे इसी से हमारा डिजाइन बनेगा तो यह दो इंच है लंबा जादा लेना है यह भी दो इंच की स्ट्रिप्स है जैसे यह स्ट्रिप्स है इसको हमें यह यहां पे इस तरह से लगाना है यह सेंटर लाइन है इस के ब्रापर रें इसके बाद आणे ही यहां पर किनारे से सिलाई लगा देनी है इस साइड में भी किये के कटिंग कर लेंगे इसके बाद ये स्टेप्स लेनी है दूसरे कलर की तो यहां पर इस तरह से लेंगे इसके उपर रखना है यह सिलाई है यहां पर ही हमें सिलाई लगा देनी है यहां पर सिलाई लगा दी है मैंने अब इस कपड़े को इस तरह से फोल्ड करना है यहां पर प सिलाई में लगा दी है इस तरह से कपड़े को ऐसे करेंगे और यहां से इस तरह से ऐसे कर लेना है और इसके बाद फेस से हमें यह कलर का कपड़ा लगाना है यहां पर सिलाई लगा देनी है यहां पर यह स्ट्रिप्स भी लग गई है अब इस स्ट्रिप्स को भी हमें इस तर से कर लेना है तो एक साइड हमारी कम्प्लीट हो गई है इसके बाद ये दूसरी साइड है तो जैसे यहां पर ये लाइट कलर का लगाया है तो इस तरह रखेंगे ये सिलाई है इसके उपर कपड़े को रखेंगे और यहां से सिलाई लगा देंगे यहाँ पर भी सिलाई लगी है इसके बाद इस कपड़े को ऐसे करना है यहाँ पर और इसके बाद हमें यह स्रिप्स लगानी है यहाँ पर तो यह मैंने मेरून कलर की भी लगा दी है इस तरह से लग गई है यह स्रिप्स इसके बाद हमें यह लाइट कलर की लगा देनी है यहा प्रेस करने के बाद इस पीस को हमें इस तरह से रखना है अब जैसे यह पीस है हमारा कटिंग का तो इसके बार बाहर जो भी कपड़ा है उसे हमें कट कर लेना है तम ब्राबर करके कट कर लेना है चारों तरफ से यह एक्स्ट्रा सारा कपड़ा कट कर दिया है अब यह पीस हमारा इस तरह से रेडी हुआ है एक पीस बनके रेडी हो गया है इसी साइज के हमें चार पीस बना लेने है यह चार पीस में बना लिये है अब इनको हम अरेंज करेंगे जैसे एक पीस से हमें इस तरह रखना है जै ये भी हम इस तरह से ये सेंटर के लाइन आगी और ये भी हमारा इस तरह से आएगा ये हमारा एक डिजाइन बन जाएगा इस तरह से तो इस तरह से भी बना सकते हैं इसके बाद हमें यसे इसे दूसरा डिजाइन बनाना है तो ये हमारा जैसे वाइट है ये हमारे इस तरह से यह मैंने चारों इस तरह से लगा दिये हैं तो यह डिजाइन हमारा इस तरह से बन जाएगा तो इस तरह भी बना सकते हैं और जैसे मैंने पहले बनाया वह भी हम बना सकते हैं मैंने पहले वाला डिजाइन है वही बनाऊंगी इस तरह से रखेंगे इस तरह से रखा है अब द दोनों साइडे सिल दी है, अब दोनों साइडे ये सिलनी है, यहाँ पर ये सेंटर का पॉइंट है, और ये सारे जो जो जोइंट है, इनको बराबर रखते हुए सिलाई लगाते है, ये सेंटर की सिलाई में लगा दी है, तो इस तरह से ये डिजाइन बना है, ये कोर्णर से क बड़ा निकलेंगे अब यहां पे हमें आयरन कर लेनी है तो जैसे कपड़े को इस तरह खोल के आयरन करेंगे तो यह मैंने बैक में पीस जो लगाया है यहां पे हम पुराना कपड़ा भी लगा सकते हैं क्योंकि यह हमारा अंदर में ही रहेगा देखेगा नहीं इतने मेजर् काटिंग में जो मैंने लिया था साथ भाई साथ का वह आट भाई आठ जा नो भाई नो ले सकते हैं तो हमारा उस हिसाफ से यह बड़ा हो जाएगा तो अगर आपको पूरा कुशन कबर बनाना सीखना है जैसे जिप बाला जा बिना जिप बाला तो और चैनल पर मैंने बना से एक ब्लोक सा बन जाएगा यहां पर यह भी हमारे ब्लोक बनते जाएंगे यह भी ऐसे बन जाएगा तो बहुत ही प्यारी हमारी एक बैड़ शीट बनके भी रेडी हो जाएगी फ्रेंड्स डिजाइन हमारा बन गया है अब इस डिजाइन से आप चाहें कुशन कवर बनाए पिलो कवर बनाए जाब बैडशीट बनाए कुछ भी अपनी इमेजिनेशन से बना सकते हैं डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल पर ने हैं तो बेल बटन भी दबा लें जिससे कि मेरे अगले आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे तो चली मिलते हैं अगले वीडियो में